दोहरा गयों के सरी चन्द तब पम्मा जसके साथ जन लूटे ओ बणियों के ने चुरत जात तुन मात वाहे गुरु जी का खालता वाहे गुरु जी की पते परम सतकारते सनमान योग गुरु सरूप गुरु खाल साथ संगत जी हो वड़ पागी हर संगत पावाए पाग हीन परम चोटा खावाए तंता दे पात्र हो नौमे पात्षा तलकते जंजू दे राखे शिरी गुरु तेग बहादर सहभ जी महराज जी दे पावन पवितर चर्ण छो प्रापत तिहा सकस्थान ते संद्या बेले दे सजे हो दिवाना चो एकत्र हो के हाजरियां परके साथ गुरां दी अमर्त में गुरु बानी दा कीर्तन रागी सिंगां दी रसनातों बहुती अदब सतकार ते शर्दा सहताप जी ने सर्वन कीता है कलगी तरजी दे पावन अमर्त बचन पाईसाब गाइन कर रहे स्थाना के अकाल पर खुआई गुरु प्रमेशर काल दा भी काल है कलगी आवाले पाथशाद पावन ते आसदी का था निता प्रती गुरु चर्णाच जुड़के आप जी सर्वन कर रहे हो पम्मा प्रोयत और राजा केखरी चंद है कलगी तरजी दे नाल गाल बात कर देने कुछ वदीकी परे बोले नाने बोले ने जिस दा फाड़ गुरु के सिखाने न नुदिता है ताड़ना करके एनानों सिरी अनान्द पर सावतों कड़िया है और हदायत कीती है के राजे पीम चंद नुँ कह देओ जिहो जा मूल है के गुरु नानक दे कारवल वेखेगा ओदान दाई फाड़ो नुँ प्रापतो वेगा तेथे जंग योद तो डर्न वाले सूर में नहीं सगों तर्म योद लड़न दिच्छा रखन वाले सूर में हाना तो पमा प्रोयत ते राजा केसरी चंद वाफस परते हन राजे पीम चंद नु जाके मिडेने आओ कलगिया वाले पात्षादा पवित्र पावन ते आस माना और विरतिया एकागर करके सर्वन करिये वाहो वाहो गुबेंद सिंग आप पे गुर चेला नासरो मनसूर गुरु गुबेंद सिंग हाकरा गंजूर गुरु गुबेंद सिंग जुमला फैजे नूर गुरु गुबेंद सिंग बादशा दर्वेश गुरु गुबेंद सिंग बेक सारा यार गुरु गुबेंद सिंग हाक हाक आईना गुरु गुबेंद सिंग नूर हारदार चसम गुरु गुबेंद सिंग रुह हारदार जिसम गुरु गुबेंद सिंग ऐसे बाजावाले चोजी परीतम सरबांस दानी कलगियावाले पाथशा दे पवितर चर्ण कमला दा त्यान अपने हिरदियां चतार्ण कर दे होया अपने जीवन ते रसना दे कल्यान में ताखिये जी सातनाम सिरीवाहे गुरु साइब जी सातनाम सिरीवाहे गुरु साइब जी दोहरा गयों के सरी चांद तब पम्मा जिसके साथ राजा केसरी चांद और दूजा पम्मा प्रुएत ए सिरी अनांद पर साथ तो वाप्स गए हाना जन लूटे ओ बणियों की ने चुरत जात तुन मात मानों जे मैं किसे बणिये नू रस्ते च लोट लेया हुए तो चुर्दे हुए परिशानी नड वाप्स मुड़ दे होना एदा दी चिंता ते परिशानी दे वेच राजा केसरी चांद ते पम्मा प्रुएत वाप्स परते हाना निशानी चंद निजरजतानी नगर में पौँचे सैसाई बड़ी काली नाड चल देया रस्ते दा पंद मुकों देया एपनी राजतानी यानि की राजे पीम चंद दी रियास दी राजतानी कहलूर रियास दी जड़ी राजतानी है वो बिलास पर है ये चल के अपनी राजतानी बिलास पर विच पहुंचे हाना उतर तुरंगन ते गए बैठे हो जेराई आपने आप कोड़े तो लथे ने सवारिया त्यागिया ने चल के उत्थे आए ने जित्थे राजा पीम चंद कचैरी विच बैठा है पगिया पटकी अगर तब द्रिग अशुरू छोरे दोना ने अपने स्तिरादिया पगां लाके राजे पीम चंद देगे पटक के मारिया हान केंदा सानुई ना पगां बनन दा कोई फैदा नहीं साड़े को लिज़त नहीं रही एदा रोए भी ने अखां विच्चों हंजु भाके सब राजन में पत गई पठकर गुर ओरे बोले दो में केंद लगे राजा पीम चंद जिन्ने राजे ने पहाड़ी उना सारें में विच्च तेरी ते साड़ी इज़त चली गई है साड़ी ने तेरी इज़त चली गई है इदा कह सकते हैं के तू सानु साथ गुरावल पे जया सी पर तेरी आबरू रोड़ गई है तेरी इज़त सारे पहाड़ी राजियां चे गवाच गई है तिस से जाचत वस्त को छित छे पर जो चीने करें अरादा राज को बल कर मद पीने और अपने बल दे नशे बे चेहोजे मसने क्यों तेरा राज खोनदा भी दावा कर देने तेरा राज थे उनवास्ते भी रादा करी बेठे हाना लातन मुष्टन कूट कर हम वेहर निकारे आवेक साथी उनाने की हाल्द करके तोरे है उना दे आ सिखाने नाद चांद बर गे दिवान ने लता नाड मुके आ नाड मार कोट के साड़ा नरादर करके अनाद पुर साब चुंकड़े है हसे अनाद पुर के रनर निर्प के जन मारे जाओद करके जंग को नव्यर निकासे ये राजा पीम चांद साड़ी एस बेजती दा फाल सानू ओदो ताक असिवनानू नी दे सकदे जदो ताक असिवनानू सिरी अनांदपुर साब चों जंग करके आपनी नगरी चों आपनी रियास विचों कड नी देंदे तावद थिरेन चिंतो हुए किसके परवासे जदो ताक तोनानू अनांदपुर साब चों कड नी देंदा ओदो ताक दासराजा पीम चांद तूं केदे परवासे थे टेक के बैठा हुया निश्चिंत हो के तर समाज संग राम को दिन प्रत बन गाड़े तो कि गुरू गोबेंद सिंग सहब जी निता प्रती जंग दा साजो समाज कठा कर रहे ने और दिन प्रती दिन मजबूत हुन दे जा रहे ने जंग लड़न दे विच होर जादा सक्षम हुन दे चले जा रहे ने जे ना करो उपचार कुछ तुम को पुर काड़े जे तु उना ना कोई उपार ना कीता उना नुँ अपने काबू ना कीता ते फिर ओ दिन दूर नहीं के उना ने आ के तेरा ये नगर खो के तेनु भी अस नगर चो कड़ देना पीम चांद कार कोप को कैसे सब होई ए सुनके राजा पीम चांद बड़ा गुसे चाया क्योंकि ना ने पेशकारी एदां कीती है आँ उन्दे आँ पगां लाकर साथ दितिने देखगे कहने साधी ता इज़त चली गई है ए पगां पेरे पैरा चासी लियास उटियाने उन्दे साधी जित तेरे आथ है उत्थे ता गवाच गई है राजा पीम चांद सुनके बड़ा गुसे चाया गुसे बे चाहके बोले आ केंदा दसोता से होया की है रोही जान दे हो मुँच जबान नहीं पौँदे होया किया उत्थे वर्तिया की है मिले के ने बोले के ने तुस्य गुरू जी तुम मिले हो के नहीं मिले जे मिले हो तो अड़े नालो बोलेने के नहीं बोले कई ऐसा वोई दसो सारा को जो थे होया की है आखरकार वर्तिया की है ऐसी की कटना कट गई है असबिगार किस बिदपयो मारन लदबाती जो कि मारन तक गल पहुँच गी अभी तौनूना ने मारया सिखाने तुसी आफ़ दासरे ओभी लता मुके मार के तौनू कुटेया मारया भी एथे तक नवबत पहुच गी भी तौनू मारना पहा आखरकार होया की ऐसा एहो जी केड़ी गल हो गई के उन्हानू तौनू मारना पहा है करो सुनावन छोरते बीती जेस पांती छोरते ना मतलब उन्दा भी मुड़ों दसो मैनू सारा को जा ये तुसी गए थो उत्थे जाके के में उन्हानू मिड़े की गल बात होई कली कली गल जे में उत्थे पहुच के तुसी कीती आजा होई है उसारी गल मैनू सुडाओ सुन प्रोहत पम्मे कई हम कीन बढ़ाई सुन के पम्मा प्रोहत बोलेया काय लगा है राजा पीम चांद असी पहला गुरुजी कुड़ गए जाके उनानू राम सलाम कीती उना दी सुबा कीती असी जाके पहला उना दी बड़े आई भी कीती जाची चारों वस्त जब ने गिरा अलाई जड़ो असी उना कुड़ो चारे चीजां मंगियां जेडियां तैं सानू पे जे आसी मंगन वासते उना ने सोण के सानू अगों कोई जवाब ने दता कुछ बोले नहीं देन कहे जाब रजत पान सुनकार और प्रोदा जड़ो असी केया भी तो अनू इना चीजां दे नाड चार हजार पेया भी दे आंगे पता नहीं की होया उदानू एक दम गुसे बेचा गए एक दम कुरूद बेचा गए सुन देया सार सारे उठावन पासते प्रेरन कर जोदा असली गाल नी दस्टी भी केसरी चांद ने की करतूत कीती है जेडी गालो ने कही सी भी जे देओगे ठीका नहीं ता सानू लेड़िया भी योँदिया एक गाल नी दस्टी कहने जी असी ता बासे नहीं के अभी पैसे देंगे पर अगों बड़े गुषे बे चागे क्रोध बे चागे और सानू अपने कोड़ो उठा रता आख्या उठ जो एतो मेरी या नजरा तो ले हो जो बेरे लगों तकेलते और वहरे मिकासे उना दे जेडे शिपाई सानू सानू जो तो तक दे ले आए जित्थे साड़ा डेरा सी उठे तक ले आए उठो सानू आख्या छेती अपना समान कठा करो सी कठा कीता फिर उठो भी सानू अनादपर साब तो बाहर तक तके मार के कड़ के आए हाना हम रो चले ओना बास कचू आए तुम पासे आए राजा साड़ा कोई वास नी चले आए साड़ा कोई जोर नी चले आओ थे ते यसी बेवास होए तेरे कुण वापस आए हान जे न तदारत अब करो सैना न चड़ाओ जे कर तू होणो ना ते कोई दांड ना दता उना ते किसे परकार दी कोई सजा ना लाई ते फेर साड़ी जड़ी बात चली गई आए मुड साड़ी सेरते नहीं होणी तो गुर क्या जाने तुमें रन में न पलावो ते जे तुसी ना कीता है दा कुझ हिला ते गुरू ने की जानना तो आनू की समझना होना ने तो आनू के जांग दे मदान दे बिच्चो जे ना नठे ना पजे पाए जोर आनांद पूरे पुरवेर निकारो ते तर के राजा होन तेरे वस है सारा कुझ तु चल के अनांद पूर साब ते अपना जोर पाए और जोर पाए क्योडानू शिरी अनांद पूर साब चों कट दे किसे तरीके वे थो चले जान एदे बेची तेरा ते साड़ा दोना दा पला है बोर बसावो जे बसें तर निजी अनुसारो ते मुड के एकवरी कट देओ ते मुड के ताव उथे वसायो जे वो तेरे अनुसार चलन जे तेरे अदीन हो के चलन कैदेन भी हाण सी राजे पीम चान दी आग्याच चलांगे फेर उनानू उथे बसादें सुनत कुपियो तब सैल पत पाती लिखवाई ये सुनने आ राजा पीम चान्द बड़ा वेश बेचाया गुसे बेचाया उसे बाकटे ने कलमदान कलम मगवाई लिखारी सदेया और आख्या लिख चिठी मेरे बलो जो मैं बोल दा हाँ बसियो चहें जे अनान्द पुर देव दुर्द पठाई इनने चिठी लखवाई आख्या लिखे चिठी देवेच गुरु जी जे तुसी अनान्द पुर साबच बसना चौँ देओ ता जेडा तो अड़े कुर परशादी हाथी आए ओ जिन्ना छेकती हो सके मेरे कुर पेज देओ नहीं ता नगारा चीन के उरवेर निकारों नहीं ता जेडा नगारा बजाओं दे फिर देओ थे तुसी ओ नगारा तो अड़े कुरों खोके तो अड़े निशान तो अड़े कुरों खोके मैं खुद सिरी अनांदपुर सावत्यों तो आनू बाहर कड़ांगा करें जे लर्बे हेत अब सदरे सिक मारों ते जे लड़न दा तुसी अगों वाल बनाओगे लड़न ली त्यार होगे ते मैं तो अडे समेत तो अडे सारे स्खानू मार मुकावांगा पकर कैद कर रातों नहीं ता जंग संगारों जा ता जी फडे गए ते फकड के कैद वेच सुटांगा ते जे ना पकडे गए ते जंग दे मदान चे तो अडे समेत तो अडे सारे स्खानू मार मुकावांगा अब लो में टारा तरे ओ गुर्ता सो भिचारों पले किलाओं तो एको बिच दून या खेरा फिर मैं अपनी दून जो तो अनुचंगी तरह शिकार खडावागा जमें होन खेट दे फिर देओ फिर पोल जाओ के तुसी मेरी दून दे बेच शिकार खेट सकोगे आई जानो सैन मम हेरों बल तेरा बासे समझ लो मेरी या फाओ जाई या समझो तो अडे कोड ते फिर वेखांगा के मैं तो अडे वेच किननक बल वेखदा किननक तुसी बलवान हो जदो मेरी फाओ जावेगी कूच करो मम देश ते कैदी जो हाती कैन लगा जाता मेरे देश वेच वेथो निकल जाओ जे थे रहन हैं ते फिर हाथी दे दे जो मैं मांग रहे हैं एरी वेच भी मेरी आन बन गई है ते जे तुसी नई दोवें गला मन दे ते फिर तो अड़ा ते साड़ा जांग दे मदान में चे शस्त्रान अड़ मेर होगा इस करके जे कोई साइक सद्रा अपना कोई मददगार सद्रा ते सद्राओ क्योंकि फिर होनता जांग दे मदान ची अपना मेर होगा जोर शोर इतियाद को लेक तुर्त पठाए इतना बड़ा जोर शोर लेक के ना चिठी दे वित जोए दे मूँ चाया इने लखवा के ओ चिठी बाजा वाले पात्षा दे कोड़ पे जी है पीछे अपनी मदद हित जित कितें बुलाए मंडी नगर सकेत के सेना जसवाले निकट कटोची को लिखियो आओ बलवाले तो जा करपाल कटोची या कांगर दा राजा उनु लेखके पे जे आख्या करपाल कटोची या प्रावा आजा तुमी तु कहना सी भी मैं तेरी साहता करांगा जे लड़ाई पही ते लोड पैगी है मैंनू तेरी आजा वीरा मैं बहाँ लार के तेनू डीक दा हाँ पुरी दोलो दण पेज के पॉंचो रण का जा करोल दा जेडा राजा सी उनू भी बलाया आख्या जांग दा समय अपने पहाडी राजयां दी इज़त दा वेडा है आओ वीरो रण के अपनिया इज़ता बचाल ये हरी चांद को बोल कियो ए सब की लाजया ग्रामन छेर इकतर तर जेतत जैं होई पिंडा वेचो छेड कठी कर ले छेड दा मतर बंगा भी ओ लोक जड़े लुटा खोहाँ वाड़े हुंदे है वी अवाज मार के जमे के बंगार्च नहीं साधले आई दे वी बंगार्च साधले भी जड़े लोट मार होवेगी ओ तो आनू माफ होवेगी ना तो अड़े कुण कुछ लेना ना तो अनू देना जो लुटोगे ओ थो तो अड़ा उ छेड़ बीना ने कठी कर ली राजे पीमचांद ने उना नू भी सद्धे पेग देते पौँचो तुर्त समीप माम हित कारज जोई इजड़ा कारज है इसनू करनबास्ते है राजे उ तुसी सारे बेरे कोड बिलास पुरा जाओ इमहकार सगरेन तो दन सेन बटोरी येता राजे पीमचांद ने सारे राजयानों सद्धे पेग देते मुड के आपनी फाउज भी कठेया करन लगा है पहे इकत्र पहारी ये परशल खें छोरी कच्छी मातवारे पहारी ये कठे हो गए राजे पीमचांद दे पास शिपाई कठे होए फाउजाई कठिया होई ये पिंडा नगरांदी छेड कठी होई बंदूकां पारके बंदूकां दे विच्चों गोडिया दाग दे अकाशुबन हवाई फायर कर दे हाना इतकागद आनंद पूर पहुंची हो जब आई इतर चिठी जड़ी राजे पीमचांद ने लेख पेजी सी ओ सिरी अनाद पर सा माराज जी दे कुड़ आ गई सुद हजूर पहुंची तब है निप पत्र पठाई कल गीतार जी कुड़ खबर पहुंची के राजे पीमचांद ने माराज जी आप जिनू चिठी लेख के पेजी है निकट अनाए बिठाए कर सब सबा मजारा जिना चिठी लेके आया दूद सी माराज जिनू दा सतकार की था उनू आपने कोल बठाया और जड़ी चिठी ले आया वो चिठी माराज जी ने मंगी है सुन्यो हंकारी को सतल जो लिखियो करारा चिठी वेच जो लेखे आ सी एक सेवादार ने पढ़ी है पढ़ के सुनाई है हंकारी राजे पीमचांद ने जो कुछ लेखे आ सी नई ताले ओ संग रामा साब लिखिया सी एक तेन गल्ला जाता अथी दे देओ जान अंद पर साब छटके चले जाओ ते जाँ फिर जांग कर्ण वास ते त्यार हो जाओ सुन कल गीतार रिस परे हमरो राण कामा संगीतार जी ने जदो सुने आते सुन के माराज जी बीर अस बेचाए बोले कैन लगे साड़ा तीजा कामजड़ा उने के है ना वो सानू प्रवान जांग दा क्योंकि साड़ा कामी राण करना है राण करन दा मतलब तर्म योद करना है दुस्तां दी सबानो खाड़ना एही साड़ा तर्म है करतब है जाचें गुर कार तेज था प्रापत होए सोई क्योंकि राजा पीम चांद जे गुरू करो जांग मंगदा है ते फिर गुरू करो जेड़ी चीज मंगिये उन मिल दिया फिर उनू जांगी मिलेगा जो जांग मंगदा है ना भी गुरू करो जांग चाहिदा है ते फिर उनू ओहा कोजी प्रापत होवेगा ने गज नितसन ने बने ना अथी देना सी ना अनादपुर साब छट के जाना है ले ओ तीसर जोई जेड़ा तीसरा उनने दस्ते आना भी जांग लड़न नू त्यार हो जो उदे ले असी त्यार बैठे असी ता आखे असी भी फोज लाए कि आएगा उनने फिर चिठी पे हिग दिती है असी ता उडीक दे सी बैठे इथे साड़े सूर में ने कुछ हमरे बिलम है इकतारे उडीका साड़े बनो कोई देरी नी लड़न बास ते जंग करन बास ते बास असी ता उडीक कर दे अभी कदो आएगा राजा पीम चांद ते साड़े सूर में आ गोड़ियां दे शकर पारे त्यार करी बेठे नूना नुच कोण बास ते अ तलवारां दे केवर बने पहे ने छकान लई उड़ना नू आ टाला पहियां ने परपर के बरतोण बास ते असी ता उडीक दे याँ साड़े बनो नी कोई देरी देरी ता राजय पीम चानद बनो हो रहियां कदे चठियां पैग दाए कदे दूच पेजडा ए और वे और की लालसा कार कैरान नी का एवधे मानच जोंग लड़न दी लालसा या ताशियो दी लालसा चंगी तरह पूरी करांगे रीज के पूरी करांगे वो भी परसान नो वेगा एक बारी के हाँ जांग होया है जांग लड़े होणगे उन्हें पहला बड़े पर आज जांग वेख के जरा साथ डेनल लड़ेगा उन्हों पता लगेगा कि असल बेचे जांग दा अर्थ की हुंदा है जांग दे मायने की हुंदे हाना इम लिखाए दे पत्र का दे तुर्त पठावा आरा जी ने ही चिठी एदा ही लखाई एन बेन जो बोल लिया लखा कि उसे दूत नो फड़ाई आख्या लव दूत जी एक चिठी जाके अपने राजे पीम चांद नो दे दे साड़े बलो है नंद चंद के संग के रण ब्योंत बनावा फूत ता चला गया चिठी लेके इदर पाथशा ने अपने दुवान पाई नंद चंद नल सला कीती आठ्षया नादचांद जी आपा त्यारी करिये हुण जांग दी मोर्चा बंदी करिये व्योंत बंदी बढ़ाईए पाथशा कहें दे किस तरीके नड़ लड़ना दोशमन नाड उदी सारी त्यारी करिये क्योंकि व्योंत बंदी बड़ी माइने रख दी है जंग केवल हैं 16 जा फाउजा नार नी लड़ हुंदा जंग लड़न वास्ते व्योंत बंदी भी बढ़ा कम रखदी है किस व्योंत्रण लड़या जन्दा है मेतान जड़ा जंग दा मुकरर कीता जन्दा है नीती बरती जन्दी या केड़ी के दोश्मन नो दी पिड़क भी ना होवे वी किस तरीके नर हमला हो सकदा है किदरो हमला हो सकदा है ओ सारिया त्यारिया व्योंत बंदिया माराज जी अपने असूर में अनाल पाई नांद चांद आदक सूर में अनल कर दे हाना करी गलम जारी तबे दन रखे सिपाई कलम जारी कर दती माराज जने जना फजा परती होना आज उपाई द्रवाजा खुला है कलम जारी कर दती फचांद नू परती करन वास्ते सुन सुन आवे सेंकरे अनंद पुरमाई जांग दी लड़न दी इच्छा रखण बाड़े हैं नेका सूर में कई लोडबांदने कई यानू चाहे जांग लड़न दा ओ माराज जी दा होकम सुन देयां सेरी अनांदपुर साब आके पाथशा दियां फाउजांच परती हो रहे ने रखत जात चेरे लिखें कै दर्ब चिमाई लेखके उना नू रख लएंदे उना दे चेरे मुड़े लिख लए जांदे ने हुलिया लिखेया जांदा है आज कल ता फोटों हों दिया ने ओदो हुलिया लिखेया जांदा सी नगर था रखेया फेर उनानु छे महीने दी तनखाते रखेया है कई कहने जी साड़ा ता मीने बाद सासाब करदो उनानु उस साबनल रखेया है प्रितक प्रितक गन जते कर लक जंग उमाई जनी फोजावना दे वखो वखरे जते बना दते हन वक्षो वक्रे जथे बना देते कम्पणियां बना देती या हन और लड़न बास ते त्यार करता है गुल का त्यार समू कर तारे सुनियारे और उदर सुनियारे यानि कि जड़े गोलियां बनावाले ने उटाल टाल के सिका गोड़ियां त्यार कर रहे ने बरूद त्यार कर रहे ने बरूद बरूद बनावई और आयुद सारे बरूद त्यार कीता जा रहे है बरूद एक कुपे हुन्दे सी पुराने तुसी वेखे होनगे उना कुपयां में तो बुरूद परेया जा रहे हैं गोड़ियां तियार कीतिया जा रहे हैं या हाना करें तीर बो जात के गन आएं कमाना और बहुत परकार दे तीर क्योंकि तीर भी कई तरा दे हुंदे ने अर्ध चंद्रे हुन्देने, मीन मुखे हुन्देने, बदामचे हुन्देने, खपरे हुन्देने, कई तरा दे तीर जेडेने, वो कड़देने, कड़दवाले और कमानना बढ़ियां सोणियां माराज जी बनवाऊंदे भी ने, ते बारों भी मगऊंदे हाना सेले पाले सांग कर अर तुपक माना सेले बर्चे बर्चिया बंदू का राम जंगे जनानू कहीं दे बड़े उत्यार कीते जा रहेने रख रहेने मार बकारा सूर में कै उच सुनावे लाडे सूर में आवेच उत्षा है सारे आचे सब मारबकाराई कर रहे ने अपनी रसनातो एक सूर मा कहेंदा आउन दो पहाडियानो आ मेरी बंदूक उड़ीक दी आउनानो दूजा कहेंदा मेरी तलवार म्यान जो भुड़क भुड़क जान दी है आवेता सही कोई पहाडिया इस्तलवार दे थल्ले ओनो दोड़ हिस्यां विच ना बंदा ते मेरा ना फलाना से हो नहीं इदा सूर में आपो वेच एक दूजे दाव तो शाब दो दे है सूर भीरता नाड बहादरी नाड मर्दव कुणे दिया बाता कर देने ओछे कोई कायरता दी भुईदली दी गल नहीं हुंदी सूर में आवेच इम समाज बो जंग को सत गुरू बनावें एदा जंग दा बड़ा बड़ा साज जो समाज सत गुरू जी त्यार करवा रहे ने नाल नाल वंड रहे ने फुत राजे गिर्पत कितत मिल मता पकायो उद्र पहाडी राजे कठे हो गए मिल के कठे हो के और मता पकाऊ देने आप सुच सलाहां कर देने गुर्ते कागद जब देयो सब हून सुनायो जो चठी पहुंची ना साथ गुरू दी जिनने राजे कठे होए सान उस हारे नू सुणाई चिठी जो पाथशा ने लेख के पेजिया सी उस हारे ने सुणे आपीम चांद दे समेत मिले ओ कृपाल कटोचिया सब सबा मजहारा कृपाल कटोचिया भी ओत्थी आया होया सबा दे बेचा के बैठा है करन जांग और मिटन को तिन मंतर उचारा के मैं जांग करन दा ति जांग नो मिटाउन दा दोवे मंतर पकाल है ने भी जे होवे ते मैं केवे करावा ति जे मेरे सेर ते होंदी होई ते रोकना केवे है क्योंकि हो सकता सारे राजे कैदे नभी किरपाल कुटोची नो सैना पदी बनाओ अगे इस चौधा सिवी इस आपी लड़न मैंनू ना जाना पवे इन दोवे गलानू विचा रहा है गुरू लड़नते ने मिटें मैं और निरता रहा हूँ कैन लगा जी मैं इस गाल नो नरवार्त कर ले आए के गुरू जी ने लड़न तो नहीं हटना उना दी चठी दो पता लग रहा है विउ लड़न नो त्यार बेठे हाना विपर केसरी चांद तो बिन डार जिन मारे ओ जोना नो कोई पह हुंदा ते एदा ना कर दे यानि की पम्मे प्रोयत नो ते केसरी चांद नो बे आबरू करके अनाद पर साब चो तके मारके ना कट दे अबे पत्र का लिख पटी सब परें लखाई मिलो बिचारो आप में जिम बिजे लराई केंदे उन तुसी आपस बिच मिलो ते विचारो के तुसी जंग के में जेत सकदेओ के में फटे प्राप्त कर सकदेओ सेन सकेली कनी गुर उन आपे जोदा ए गाल सुन लो के ते गुरू जीनू हलके आचना लेले ओभी हलके इने पावो लड़ी नी सकड़े क्योंकि गुरू को पोज भी आए ते मैं सुने आँ गुरू आप भी बड़ा योदा है ते मैं सुनें हैं कि उना दे दरबार बेच उना दे दादे दियाइं का लना हुन दिया ने जविआग दिया कि अर्भवयन साब दिया तैसे करके गुरू आप भी बड़ा योदा है ते उना नहें सैना भी बड़ी कठी किती हुई है केते एदा माडा ताराई ना जान ले उसात गुरानू ओवी पूरे त्यार बरत्यार हाना रचे मैत कम सान को ठाने मन क्रोदा ओवी जांग करण बास त्यार बरत्यार बैठे ने पूरे योदे ने तेवना दे नाल वी जडे सूर में ने ता कचीचिया वाट वाट पैंदे हाना अपने कार में ब्यासत चैये शुब शादी नाले भी कई जांगा कैंदा त्यार ने ओभी लडननू तुसी वेखलो भी जेत लोगे नाले राजा पीम चांद जी अपने कारव्यादा मौल बनेया हुया उच उन बला जो लेया मीटंग बेच कर पालक टोचिये नू ये नू पाता सी भी होन नाला था मैंनू भी जाना पैना बंदे मेरे भी मरने नू जांग शुडू करना अपने हाथ बेच होंदा और खात्म के में होना ये नहीं साड़ अपने हाथ चूंदा हो सकता हो थे मैंनू इना तोरदन था पड़ा दे के जाक टोचिया तूं अगे बाद के लाड़ ते की करांगा सोच दा है नाली जदो अपने सरते आन पैई है निदा पहला दोवाँ पासे चिठिया पे जिदा सी लड़ो जी लड़ो और जदो इननू साड़ ले आए अंदरों इसी राजी पाड़िया नाल अगे जाके दे पड़दे खुल जाने है वियने अलफ खान जड़ा जम्मू तो आया है ओधी मद्द की तीसी पाड़िया दे खलाफ खैर कैंदा राजन आपने कारवण व्यादा महोला पोत तेरे दी बरात चट दिया साहे दी तरीक रखी होई है सानमुक आयुद हतन के कब त्यागें बादी ते कैंदे जड़ो जांग दे मदान ते लड़ांगे अब मो सामने शस्तर चलनगे ते किते उना ने कोई लियाज थोड़ी करना है विपीम चांद दे कारवण दा महोला ते अपा ना मारी की बंदे जो तू जाएंगा ते उना अगो लियाज नहीं करना सानमक होगे जड़ों ते फिर बादी हो विवाद होवेगा ते शस्तर चलनगे मिर्तक संबंदी होएको बढ़शो को उपे हैं ते राजा पीम चांद जड़ों तेरा कोई रिस्तेदार मार गया आ केसरी चांद मार गया ज़े तेरा साड़ा कोड बैठा है इद ही लाएका कोई खेड़ों ते फिर दास्तर तेरे पोत दे मामे दि महत होई ओवे ते तो पोत दी ब्राद लाएके केवे चड़ेंगा ये चंगा थोड़ी होना फिर दे ब्योंदर कोई रिस्तेदार कोई तेरा पाई कोई बंदू जांक दे मदान तो मारें गया ते फिर दूजे पासे तु व्या दे बरात ते फिर केड़ी मू लहके चड़ेंगा केड़ी खुशी मनाएंगा पट आचे पोंचे बिना राण कवन करे हैं ते जे तु आखे में थोड़े जे बंदे पेज के जांग कर लिये ते तामी गाल नी बननी क्योंकि चंगे वदिया सूर में गए बिना उत्थे लड़ाई नी होनी चंगा जांग नी होना पटो छेर जे लर्न को तब पाए पराजे लर्न या जड़ी छेर कठी कीती या पेंड़ा चु जे तु इना नू पेग देना इना नू ता जान देया नू गुरु साब ने ता रद बोचना मार्म कोणा इना ने ता पहले धले दे वेची हर्न पर्न हो जाना सरे ओ कौन का रजिलको ले शतरू समाजें और फिर केडा कम सब रेगा तेरा केडा कम सुद रेगा दुश्मन दा समाज लेके या ते रिदे भिचारी ये रण नाएन आचो केड़ा ए जदू हार गे ता साड़ी बेजती भी राजे पीम चान दी ए ता फोल साड़ी सा दीन ही है न भी हार गए ने इस करके चंगी गल एई है के आपा हुण लड़न तो ताड़ा कर जाईए ये लर्बे को चैतो हो सुत ब्याहा न बांचो ये राजा पीम चान द लड़ना चोन है ते फिरेदाकार पुतर दे व्यादी तरीक थोड़ी जी अगे राख दे तरीक बदल दे व्यादी दोनों मैं इक को करो एमत है मेरा ये ना दोना चो एक कामता करना पैना जे लड़ना ता व्यादी तरीक अगे कर दे ते जे व्याद करना ते फिर लड़ना तो ताड़ा कर ले शादी मैं कुछ गमी होए इम नहीं अचेरा उजी दे मौल दे वेच एथे कीरने पैंदे होना एथे दीबिया माईया कठिया ओके द्वाथडे मार दिया फिर ना राजा पीम चांदे कित्छों दी स्यान पहै पीम चांद को सचिव सुन बोले हो सब माई लाके बजीर बैठा सी पीम चांद दा उनी बोल पे आकेंड लगा गुरसो नाक बैर रच सारे हो कुछ नाई ए गुरु साब दा शर्दालू बन चका सी केंदा राजा साथ गुरान बैर राच के तेरा की सबर ना है दास केडा राज पा आगते नू मिल जाना गुरु जी ना लड़के छोटे जे नगर बेच बस देने साठे ते दया कर रहे ने ते तू केड़ी रहास लेलेनी आउना दे कोड़ो लड़ते हो संसे बिजे में निस्चे किस नाई लड़े लड़न दे विच संसाई या भी जे तो होवेगी के नहीं होवेगी ये दे विच भी संदे है को जाने को पाए समझो मन माई को जाने कोण जाने भी की किसे नू मिलेगा की प्रापत होवेगा ये गल नू आपने मान चे समझ ले उत्सव दीरद ब्या को नै कीजे मन दा ते पेरे पुतर दे ब्यादा बड़ा उत्शब है बड़ा चाह त्यारिया कीतिया हुई याने ते ये नू क्यों माड़ा करदा ये दे विच क्यों तू शोग बढ़ोना है प्रतम करो पीछे लरो जे चाहे भी लंदा ते क्यों रांगेच पांग पाहरे हैं आप ही अपने हथी जे लड़ना ही हैं ते बाद विच लड़नी व्या करला पहला अपने पोत दा पीम चांद सुन मोन पा कुछ आए ना बानी सुन के पापी पीम चांद चोप कर गया होन बोले आनी प्या जान दा है दे कुणो की बोला की कहां उत्सत गुर पर बल परें इत ब्याहा परानी सोचदा उदर गुरु साब बली ने ते दर मेरे पोत दा व्याह है चिंता बस होए सब उठे ठेराए ना नीकाँ चिंता बस होए सारे बैठे ने सारे कह रहे न भी ये गल ठीक नहीं होन जैंग करना उचत नहीं जब गमने ओ रणवास में करके मुख फीकाँ ये ठिका ये मुख करके जमें मा मर गी होवे पीम चांद दी ये अपने मेलना बेच राणियां दे कोडाया राणी समझावन लगी अब तजोल लराई जाके राणियां नड़ गल कीती राणियां ने पहला ही रोणा शुरू कर देता ये तु का दा प्यो हैं आपने सके पोत दे व्या दे ओते रांग च पांग पांड लगाएं ये लड़के की लह लेना तु की खाट लेना कैंदे लू लानता पहुंदियां दियां राणियां दे कारवेच पहुंचियां पूरब शादी पोतर की देव भिगन मिटाई पहिला व्या तेरे पोत दा तेनू चैदा सारे भिगन दूर करने तुम स्याने मतिवान हो ताज देव बखेरां कैंदियां गोंतु स्याना व्याना हैं क्यों आपनी अकलनू आथनी मार दा छाट देस बखेडेनू अब लर्बे को समोने मानों बच मेरा कैंदा होन ओ कैंदे होन चंगा नहीं लड़न दा समा नहीं है उन्हान भी यही हामी परी है इत बर्जत शुब मत जीनो उत गुर अधिकाई इदर स्याने जनने बजीरे भी यही कह रहेने के लड़ना चंगा नहीं वर्जदे हान क्योंकि उदर साथ गुरू जी बड़े अदक बलवान हाना पीम चंद गिनती गिनत निश्चे ने पाई पीम चंद सोच रहा की करा वे अदर सारे रोक रहेने उदर गुरू जी भी सेरे चड़ रहेने की करा मानच सोची जन्दा है उट पर बात को सोच कर सब सबा बुलाएं अदले जन उठेया सोच चनान कीता सारी सबा नुएने सदा पेग देता वी कठे हो वो जे ठाकर गिर पत होते चल केतें आएं जन्ने पहाड ये सन सारे कठे हो के पीम सान पीम चंद दे सदे पे पहुँच गएं करे ओ फिकर को जिकर तब संसे उर ऐसो इने अपने एरदेदा संसा ते अपना फेकर जेडा हो सारे पहाड़ियां बिच परगट कीता लड़े बिना भी बड़ी हीनता हो रही है मैं अपनि ये हानी नुक्वे में बरदाश करा जो नहीं लड़दा उड़े गुरु जी साथे देश विच बस देने फिर मेरी जड़ी दून है दून के हैं दे पहाडा दा थलडा पासा बदानी लगा उदे चो रोज बे फेकर होके नगारे बजाओं दे फिर देहाना अनपावत कर जाते हैं दन क्रिकी बिगारें और मान पौधियां कर देने शिकार खेड देने मेरियां फसलाओ जाड देने इत तो जाची बस्त जो हम ब्याहां मजारी पर एक काम सब लेते हैं ए जग में कारी सो तो देनी कितराई जो लेन पठाए आपने अंदर दे करतूत नहीं दसदावी जेडियां मैं मंगाईयां सान वस्तुगां मैं मोडनीयां नहीं सान ओ नहीं प्यादा सदा कहनदा वो बस्तुगां उनने देनियां था कीसी सगों जेडे लेन गए सान लिन को करे अपमान वो पुरते निकसाए उनना अपमान ते आण नदर करके तके मारके उननानों अनान परसाव चो कड़ेयां उननानों नहीं मैंनू कड़ेया उननाने तो सुन ऐसी बात को जरती बो चाती चिंता सो दिन गुजरतो मैं नीद सो राती चिंता वस हो के मेरा दिन गुजरता रात भी मेरी पासी पल्टने गुजरती मैंनू नीद नहीं पीपें दी चतर करपाल कटोचिया बड़ बढ़ावा लाके करपाल कटोचिया जेड़ा बड़ा चलाक सी एच वैर बदान दे बेच काम कर रहा बढ़ दी पे तेल पारहा सी कोड़ हम कोले गुर सोल रहें ए हमने पावा ए लुए भी स्यान पसी भी सानू लैके ने लड़ना गुरू जी दे नार ए गल नहीं सानू चंगी लग दी चैत हटावन कोरी दे कैसबा मजारा ए बोल्या राजे पीम चान दी लड़न दी बिरती नू तालन वास्ते कैन लगा है अब तो इम ही रैन दियो छेरो ने रारा एंदे राजा होड का रैन दे होडे रार ए चगडा ना छेड ते एदे ची चंगा तेरा पला है रखिये उत्सब ब्या को और वो सब का जार उती ब्यादा उत्सब राच लवो और अपना जेड़ा काम है पहला कर लवो यस ले हो दे कर दर्ब को मिल है गन का राजार रात प्राप्त करो, सोबाप्त करो, तानाद के दे करके सारे राजे अनल मेल मिडाप करो, तहां मंत्र दन सबन सो कर लेओ साई जरूरी नहीं एत्ध जिज़ लडना तो ऊथे चली आप रात लएकर श्री नगळ ऊथे सारे राजे होड़ बारे ऊथे पते शाव जडा तेरा कुडमा बड़ा स्याण है उभी तिनु दसेगा सला देवेगा किमे लड़ना है सखासबंदी कित कप्रिये सदरे हितकारी तेरे जिनने सखासबंदी रिस्तेदार सारे हितकारी उत्थी होणगे उन जिम चाएं तिम करें होए दल बल पारी सुन किरपाल के मंत्र को सबून सरा पाल को टोचिये ने जदो ए गल कई सारे ने दी इस गलती सलागा कीती है राजनिती की रीत ए मानो मनमा ते फतिशाद ए गल्च लड़ाई पोणा चोंदाई फतिशाद ए गल्च पवे लड़ाई पीमिचान दोदे ना अगे ने उड़ी ए नहीं पोणी है फतिशाद नो भी ओथे जड़ी लड़ाई दे सारी ब्योंत बणी है ना पंगानी दे जांग दे एक टोचिये नहीं पोवाई ओथे भी लड़ाई एन वो के ते कहा दता पीमिचान दो के फतिशाद वाख तेरी कुड़ी दी डोली ता लएके जावाँगा जे तू गुरू जी ते अमला करेंगा वो अगे कथा हावणी है ते अपने गड़ो लाके सारी लड़ाई उद्र छुटना चूदा है कहे सबन के तूप को मन तेता जी दीना जदो सारे आने हामी पारदितिक टोचिये दियां गलाच ते राज-पीम-चांद ने भी अपने लड़ंदा पुर्णा त्याग देता ते मान चों पहते आ गया पीम-चांद माने ओं कए ओदम ने की ना हस्तियो ब्याँ के काज में वो मेल बुलाए को कि मेल बुलाया हुए सी सारा रिष्टेदार सनबंदी आए हुए सी व्यादे कामदे वेचे फास गया प्रिंद सबंदी जित कितों उतलावती आए बड़े रिस्तेदार सरबंदी उतलावतावले हो हो के चारी पास्तेयां तो आ रहे सन पीम चांद दे सदेते जेतक गिर्पत तैं होते निर्प के हितकारी जिनने पहाड़ी सान राजे सान एदे हितकारी नू समझाओन बाले बड़ सबंदी सब आए सैना संग सारी सारे सरबंदी आगे बहुत सारियां फोजा शुपाई आगे गुरसों तार बिरोद को देड मूरख मानी मूरख ते मानी राजे पीम चांद ने अपने मान चे साथ गुरा प्रती पका वैर रख लेया जहत लेओं पल टाप उने कर्चमू मानी कहड़ा एक वारी फाज कठी कर लवा फिर मैं बदला लवांगा गुरू जी दे कोडू केसरी चांद कोड बैठा बेखे भी जाएगा लड़न केसरी चांद नू कहेंदा फिकर ना कर केसरी चांद तेरी लथी पागदा बदला लेना मैं जरूर उन्नू भी कोड बैठे नू अऊसला दंदा तरवास दंदा है ते एदर कलगियाँ वाले चोजी प्रीतम पात्षा सिरी अनांद पुर साब जी बिना लड़याई जंग जेतली है लड़न दी लोडनी पर एक परकार नड़ जंग जेतली कलगी तर पात्षा ने मातां जी नड़ विचारा हो रही जाने ओ काथा आप जी अगले आप पर संगां विच सर्वन करोगे गरीबन बाज सहब जी दा पवितर पावन इतिहास कसन करवेयां होई या पुला चुका देखे मा वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू आए गुरू वाहे गुरू वाहे गुरू आए गुरू वाहे गुरू